अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रहे हैं and I hope at the end of this video आप लोग जो हैं वो एक बहुत अच्छा लेसन गेन करेंगे। तो ज़िंदगी में अगर आप लोग कामयाब होना चाहते हैं तो आप लोगों को एक चीज़ में पीएचडी करना पड़ेगी और वो है फेलियर। आज मैं जिस शख्स की बात करने जा रही हूँ उन्होंने रियल में फेलियर में पीएचडी की है और वो पाकिस्तान की IT company के बहुत बड़े नाम salim ghauri साहब हैं। जी बिल्कुल सही सुना आपने, salim ghauri साहब। बहुत सारे लोग इनके नाम से वाकिफ़ हैं और जो लोग इन्हें नहीं जानते तो आज ये वीडियो ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए है। तो salim ghauri साहब के जो है स्टोरी उनके बारे में हम जानते हैं। तो salim ghauri साहब पाकिस्तान की उस कंपनी के CEO हैं जो इस time point five billion dollar का रेवेन्यू जनरेट कर रही है। जी बिल्कुल सही सुना आपने, पॉइंट फाइव बिलियन डॉलर का रेवेन्यू जनरेट कर रही है। आज मैं किस की स्टडी लेकर आई हूँ कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी IT company जिसको netsole के नाम से जाना जाता है, ये कंपनी कैसे बनी और इसको किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा और कैसे ये आज पॉइंट फाइव बिलियन डॉलर की कंपनी बन चुकी है, यानी पाँच सौ मिलियन डॉलर्स अर्ली रेवेन्यू है। और अब पाकिस्तान के अंदर भी एक ऐसी कंपनी मौजूद है जो न्यू जनरेशन के लिए मोटिवेशन है कि ये छोटी सी कंपनी कैसे एक बहुत बड़ी कंपनी बन गई। और बात करते हैं कंपनी के CEO की, जो कि हमारी ही तरह ही गवर्नमेंट स्कूलों से पढ़े हैं और वो कोई IT engineer नहीं बल्कि पेट्रोलियम इंजीनियर थे। और वो बताते हैं कि जब वो यूनिवर्सिटी में थे तो कंप्यूटर लैब में जाते और देखते, इस तरह उनको जो है कंप्यूटर्स के अंदर जो है वो इंटरेस्ट जो है वो डेवलप हुआ और उन्होंने सोचा कि IT में कुछ करें, लेकिन क्या करें इसका अंदाज़ा नहीं था। और कहीं ना कहीं हम सब इस मराहल से गुज़र रहे होते हैं जहाँ हमें ये नहीं पता होता कि हमने करना क्या है। तो आगे चलते हैं। उन्होंने स्टडी मुकम्मल करने के बाद जॉब ढूंढना शुरू की। जैसे हर कोई डिग्री के बाद जो है अपॉर्चुनिटी क्रिएट करने के बजाय जॉब को प्रेफर करता है, तो इसी तरह उन्होंने भी जॉब ढूंढना शुरू की तो उनको एक जॉब मिली और कुछ अरसे बाद वो ऑस्ट्रेलिया में अपनी फैमिली के साथ शिफ्ट हो गए। अच्छा जी, उन्होंने फिर एक कंपनी में जो है वो जॉब शुरू की तो उन्होंने वहाँ क्या देखा कि वहाँ पे बहुत से इंडियंस जो थे उस कंपनी में काम कर रहे थे, लेकिन वहाँ कोई पाकिस्तान से कोई नहीं था। और उन्होंने सोचा कि पाकिस्तान से कोई एक ऐसा शख्स, कोई ऐसा एक नौजवान जो उनकी डिमांड को पूरा कर सके। फिर वो पाकिस्तान आए और उन्होंने अपना बिज़नेस जो है वो स्टार्ट करने का सोचा। और उनके ऑस्ट्रेलिया में कुछ कॉन्टैक्ट थे और उनका उनको ये लगता था कि जो है वो लोग उनकी हेल्प करेंगे। उन्होंने एक अपनी सेविंग के साथ स्टार्टअप किया और एक कमरे के अंदर दो लोगों ने ये काम शुरू किया। देखें कहाँ से वो स्टार्ट करें, एक कमरे में दो लोगों ने काम शुरू किया और शुरू शुरू में बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। आ, कोई ऑर्डर्स नहीं था, आ, नहीं आते थे। और कुछ अरसे के बाद उनको थाईलैंड से एक ऑर्डर मिला और उनको कुछ सर्विस चाहिए थी और उसके बाद उनको ऑडी कंपनी से एक ऑर्डर मिला। वो एक जर्मन गाय था जिसको उन्होंने software डेवलप करके दिया। उसके बाद वो मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में गए, वहाँ से दस दस लोगों को साथ मिलाया और आहिस्ता आहिस्ता उनका नेटवर्क जो था वो बढ़ता चला गया। अच्छा, आज उनकी कामयाबी का आलम यह है कि ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ में भी उनकी वो जो है ये सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। पाकिस्तान से बाहर चाइना, जहाँ से हम लोग जो है इंपोर्ट कर रहे होते हैं चीज़ें चीज़ें हम मंगवाते हैं, वहाँ पर ये एक्सपोर्ट कर रहे हैं। बिल्कुल सही सुना आपने, वहाँ पर ये एक्सपोर्ट कर रहे हैं। वो चाइना जो पूरी दुनिया को एक्सपोर्ट करता है, पाकिस्तान की ये कंपनी जो है उनको एक्सपोर्ट कर रही है। पाकिस्तान के अंदर उन्होंने ऐसा software बिल्ड किया जो चाइना के जितने भी बिजनेस हैं उन सब अकाउंट्स के अंदर उन्होंने ऐसा software जो है वो डेवलप किया कि जो वहाँ पे उनके बिलियन डॉलर का हिसाब रखता है। जी 90 परसेंट चाइनीज़ ऑडियंस को कैप्चर कर लिया है और उन्होंने अपनी फील्ड्स के अंदर software अकाउंट्स का 90 परसेंट होल्ड उनके हैंड के ऊपर से चाइना के अंदर जो 90 परसेंट अकाउंट्स के software इस्तेमाल किए जाते हैं वो पाकिस्तान की बनाई हुई कंपनी netsole के साथ किए जाते हैं। जी बिल्कुल सही सुना, और वो netsole के साथ किए जाते हैं और आज वहाँ से एक अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट होता है। netsole का जो अकाउंट software किन किन ममालिक में इस्तेमाल होता है, सबसे पहले तो ये Australia, China, Korea, Malaysia, Indonesia, इसके बाद इंडिया, इवन के अमेरिका के अंदर भी इस्तेमाल किया जा रहा है। ये पाकिस्तान की वो वाहिद IT company है जो न्यूयॉर्क के अंदर भी रजिस्टर्ड है। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप कि ये जो कंपनी है पाकिस्तान की वो इवन न्यूयॉर्क के अंदर भी रजिस्टर्ड है। पाकिस्तान में लाहौर के अंदर उनका एक ऑफिस है और उनका जो सेकंड है, सेकंड सॉरी इनका जो सेकंड हेड क्वार्टर है वो चाइना बेल्जियम के अंदर है। यहाँ तक कि अमेरिका के शहर लॉस एंजलिस में भी इनका ऑफिस है, लंदन के अंदर भी एक ऑफिस है जहाँ से ये पूरे यूरोप की मार्केट को देखते हैं। और इनका ऑस्ट्रेलिया के अंदर सर्विसेज ऑफ सर्विस ऑफिस है और इंडोनेशिया में जकार्ता में इनका कस्टम केयर ऑफिस भी है, कस्टमर केयर ऑफिस है। और जो एक छोटी सी कंपनी जो कि एक छोटे से स्टार्टअप से शुरू हुई थी, देखिए ना आप स्ट्रगल देखें, छोटे दो लोगों से वो काम शुरू कर रहे हैं और आज देखें डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर उनका ये जो सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड की जा रही हैं। तो एक छोटी सी कंपनी जो एक छोटे से सेट स्टार्टअप से शुरू हुई थी और आज पूरी दुनिया के ममालिक में फैली हुई है और आज इतनी बड़ी कंपनी बन चुकी है कि जो पॉइंट फाइव बिलियन में उनका रेवेन्यू है। What a success. And last में एक मैसेज है और वो ये है कि इंसान को कभी भी गिव अप नहीं करना चाहिए। आप की एक बार बार की गई कोशिश आपको बहुत ऊपर तक ले जा सकती है। तो इस वीडियो को बनाने का मकसद यही था, आप लोगों तक जो अवेयरनेस है वो फैलाई जा सके। तो I hope आपने बहुत अच्छा लेसन इसे गेन किया है। Then अल्लाह हाफिज़, थैंक यू.